नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। निफ्टी और बैंक निफ्टी के इंडिया में सबसे सिंपल प्राइस एक्शन एनालिसिस में रात को आठ बजे में फिर से आपका स्वागत करता हूं। देखो आज थोड़ा थोड़ा मजा आएगा। आज बैंक निफ्टी निफ्टी के अलावा कुछ स्टॉक्स की बातें करेंगे हम लोग और मजा आने वाला है। बैंक निफ्टी का ये वन आवर का चार्ट है। आज उसने भी अठारह हजार निन्यानवे तक का ही लो मारा और फिर से वहां से स्पीड उसकी बढ़ गई। ठीक है, तो काफी दिन से हम बात कर रहे हैं कि अठारह हजार, seventeen thousand nine hundred और सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड ये सब सपोर्ट है, ये मेजर सपोर्ट है, ये सब सपोर्ट है। तो वहां से निफ्टी ने हर बार बाउंस ही मारा हुआ है। ठीक है, और बाय ऑन डिप्स स्ट्रेटेजी अगर फॉलो करते हैं, जब भी जब भी निफ्टी गिरता है तो आप लोग प्रॉफिट में रहते हैं। ठीक है, ये एक सिंपल चीज है। अभी आज क्लोज कहाँ पे हुआ है, देखो ये कैंडल के आखिरी छोर पे क्लोज हुआ है, तो वो एक बहुत अच्छी बात है कि कैंडल के आखिरी छोर पे वो क्लोज हुआ है। हाई था तीन सौ दस का, वो क्लोज हो पाया तीन सौ आठ को। मुझे थोड़ी ज्यादा खुशी होती अगर यहाँ पे हाई है अठारह हजार तीन सौ चौदह, उस पे ऊपर वो क्लोज कर लेता कि अठारह हजार तीन सौ चौदह का क्लोज देता तो मुझे बहुत अच्छा लगता, पर कोई बात नहीं। उसका सबसे पहले उसको ये टेक आउट करना होगा और बाद में उसको टेक आउट करना होगा ऊपर के साइड अठारह हजार तीन सौ अस्सी के आसपास। I hope कि वो टेक आउट कर लेगा। अभी भी इसमें कोई मेजर रीजन नहीं बनता कि मैं शॉर्ट कर डालूं इसको। ठीक है, जब तक अठारह हजार का लेवल मेन टूट नहीं जाता तब तक। बैंक निफ्टी में देख लीजिए, बैंक निफ्टी में ओवरऑल आज इतनी मूवमेंट नहीं आई, पर नीचे से फिर से उसको ऊपर की तरफ ले गया था। देखो जो आधा परसेंट एक परसेंट का उसने लो मारा तो वो लो आ रहा था हमारा फोर जीरो एट टू नाइन का, और इतना लो था उसका, और बाद में उसको ऊपर जाके वो क्लोज हुआ है फोर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड पे, तो करीबन चार सौ पॉइंट का तो ऐसे ही उसने करवा दिया। तो जब भी जब भी बैंक निफ्टी इस तरह के, के लो मारता है इवन इंट्राडे में, तो आप बाय ऑन डिप्स फॉलो करो तो आपको बचा लेंगे, प्रॉफिट हो जाएगा। यहाँ पे एक और पैटर्न देखने को मिल रही है, देखो मल्टीपल कैंडल्स, मल्टीपल कैंडल, ये देखो ये कैंडल का है फोर वन टू एट फोर, फिर to nine to, three six seven, तो ये मल्टीपल वन आवर की कैंडल है ना, वो यहाँ पे रुकी हुई है और ज्यादातर बायस उसका अपसाइड टूटने का लग रहा है। ठीक है, डाउन साइड मुझे नहीं लग रहा है, डाउन साइड ज्यादा से ज्यादा वो यहाँ तक आएगा फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे, और उसके पहले भी उसको ये मिल जाएगा फोर्टी थाउजेंड वाला सपोर्ट, फोर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड वाला सपोर्ट। तो नीचे forty thousand six hundred, forty thousand eight hundred पे दो मेजर सपोर्ट बचे हुए हैं।
वहां से भी वो ऊपर जाएगा अगर यहाँ तक गिरता है तो भी। और ऊपर ये है ना, ये लेवल तोड़ेगा ना, मैं आपको बता रहा हूँ 41,350, ठीक है, तो फिर से वो ऊपर जाएगा, ठीक है। तो ये एक ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल वन आवर में ये स्टॉक हो गया है रेजिस्टेंस, ये आराम से दिख रहा है अपने को कि ये बैंक निफ्टी क्या कर रहा है। अभी भी मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ कि आप अपनी स्ट्रेटेजी चेंज करें, खास करके निफ्टी से ज्यादा अभी बैंक निफ्टी में बाय ऑन डिप स्ट्रॉन्ग लग रहा है। बैंक निफ्टी का ट्रेंड आजकल निफ्टी से थोड़ा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, हालत ये हो गई है। अब बात करते हैं स्टॉक की। देखो मिस मत करना जो मैं बोल रहा हूं और आपको मैं याद दिला रहा हूं। टाटा मोटर्स आज छह परसेंट बढ़ा। मैंने कल ही टाटा मोटर्स के बारे में बोला था, मेरा वीडियो जाके देख लो, ठीक है। तो अगेन मुझे काफी सारे मैसेज आए थे, इससे पहले कुछ दिनों पहले हमने टाटा मोटर्स लिया था और उसने बहुत हाई मारा था, दस बारह परसेंट हाई मारा था। उसके दिन के अगले दिन ही मैंने बोला था कि ये देखो पैटर्न कुछ अलग लग रही है टाटा मोटर्स में, और टाटा मोटर्स में ऑलरेडी आज कितना अच्छा मूवमेंट आ गया, और मैंने टाटा मोटर्स का स्टॉक डिस्कस कल ही किया हुआ था। तो आप देख लो, ये अगेन एग्जाम्पल है प्राइस एक्शन में कि हमें किसी की टिप्स की कॉल्स की जरूरत नहीं है, हम अपने तरीके से आ सकते हैं। दूसरा, मैंने कल रिलायंस यहाँ पे ऐड नहीं किया था, वो मैं एडमिट करता हूँ, पर मैं दो तीन दिनों से बोल रहा था कि रिलायंस में बाय ऑन डिप्स फॉलो करना है, आप पैसा बना लोगे। तो आज रिलायंस अच्छा मूव हुआ, ठीक है। अब देखना बाय ऑन डिप्स करोगे ना, एक दो दिन ऑयल इंडिया में अभी तक अभी तक हमको मूवमेंट नहीं मिला है। टेक महिंद्रा का स्टॉक मैंने लिया था, उसमें भी एक अच्छा मूवमेंट आया, सीधा वो गैप अप होके ही ओपन हुआ हुआ है। कोटक महिंद्रा, कोटक बैंक का स्टॉक लिया था, मैंने बोला था बाय ऑन डिप्स, मैंने कुछ लेवल्स भी दिए थे, उसमें भी आज दो ढाई परसेंट का मूवमेंट आ गया, समझ रहे हो। और ये सब मैंने, आप मेरा कल का वीडियो देखो या तो उससे पहले का वीडियो देखो ना मेरा, तो मैंने काफ़ी सारी जगह पे लेवल्स दिए हुए हैं, काफ़ी सारी जगह पे बोला था कि खास करके बैंकिंग स्टॉक में बाय ऑन डिप्स करो। और जैसे कि कोटक बैंक का तो चार्ट मैंने स्टडी करके आपको बताया था, तो कितना बड़ा मूवमेंट आया देखो, और कितने वॉल्यूम के साथ आया। और एसबीआई का जो मेजर लेवल था 508 के ऊपर उसको क्रॉस होना था, वो क्रॉस हो गया था, आज 517 तक ऊपर जाके आया और 512 पे क्लोज हुआ है, उसमें भी मूवमेंट आ गया। ये एसबीआई में एक दिन मूवमेंट नहीं आया था और मैंने बोला था कि कोई बात नहीं, वो ऊपर जाके नीचे आया हुआ है पर उसमें मूवमेंट आएगा, ठीक है। तो हमने ये स्टडी किया था, यहाँ पे ये मल्टीपल कैंडल स्टडी की थी और उसके मुझे मैंने बोला था कि पाँच सौ आठ, 508 पे जितनी बार या तो 508 के ऊपर वो क्लोज होगा, वो एक नई जर्नी स्टार्ट करेगा। तो ऐसा ही हो रहा है, देख लो। तो ये सब, ये सब मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि मैं आपको ऐसा इस तरह से नहीं जताना चाहता कि देखो मेरा एनालिसिस कितना सही है, नहीं। काफ़ी बार मैं जो स्टॉक देता हूँ उसमें ब्रेकआउट नहीं होता है, वो स्टॉक मार्केट का नेचर होता है, हम लोग प्रिडिक्ट नहीं कर सकते।
बट अगर मैं 60% भी सही होता हूँ, 70% भी सही होता हूँ मेरे एनालिसिस में, तो उसका क्रेडिट मैं प्राइस एक्शन को देता हूँ। और मैंने अपने आप को इतना कैपेबल, कैपेबल लाइफ में बना दिया है कि मुझे भाई किसी की टिप्स नहीं चाहिए, मुझे किसी के कॉल्स नहीं चाहिए, मुझे किसी का ट्रेड फॉलो नहीं करना, मैं अपने तरीके से ट्रेड करूंगा और उसमें से प्रॉफिट कमाऊंगा। और वही, वही थॉट प्रोसेस लेके मैं आप सबको ये सब क्यों सिखा रहा हूँ, ताकि आप जैसे कि एसबीआई में से कैसा ब्रेकआउट मिला तो वो आप वो सीखो, टाटा मोटर्स में से कैसा ब्रेकआउट मिला तो आप वो सीखो, कोटक बैंक में से कैसा ब्रेकआउट मिला तो आप वो सीखो, रिलायंस किस तरह से जा रहा है तो आप उसमें से वो सीखो। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग पैटर्न्स ब्रेक करके चीजें जा रही है। तो वही मेरा सिखाने का उद्देश्य है कि कोई भी बंदा ये रात को 8 बजे वाली मेरी सीरीज फॉलो करेगा तो मैं उसका माइंड चेंज कर दूंगा कि वो बंदा प्रोबेबिलिटी की तरफ ज्यादा सोचे रादर देन एक्यूरेसी, क्योंकि एक्यूरेसी चीज स्टॉक मार्केट में होती नहीं है, और किसी की टिप्स फॉलो ना करे पर वो अपने आप को कैपेबल बनाए ये सब चीजों से। समझ रहे हो? हर 2-3 दिन पे हमको इतने अच्छे एग्जाम्पल मिल जाते हैं प्राइस एक्शन एनालिसिस में, और बार-बार ये प्रूव हो जाता है कि प्राइस एक्शन एनालिसिस वर्क करता है, बहुत अच्छी तरह से वर्क करता है। ठीक है, दूसरी बात अभी भी बता दूं कि जितने भी ये बैंकिंग स्टॉक है, एसबीआई ले लो, कोटक महिंद्रा ले लो, इवन आईसीआईसीआई बैंक ले लो, उसका तो अभी मैंने चार्ट भी ओपन नहीं किया पर मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ, ये सब में बाय ऑन डिप्स स्ट्रेटेजी अभी के लिए आप फॉलो करोगे ना, जिस तरीके का बैंक निफ्टी का मूवमेंट है उसमें आपको प्रॉफिट होगा, होगा और होगा। पर खास करके वन आवरली चार्ट यूज करके अगर उसको बाय ऑन डिप्स करोगे ना मेजर मेजर लेवल पर, तो आपके प्रॉफिट होगा। अगेन रिलायंस में भी ऐसा होगा, छोटा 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 बाउंस हर, हर डिप्स पे ये देता जाएगा। टाटा मोटर्स का जो प्राइस एक्शन का चार्ट बना है बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग बना है, उसको भी आप बाय ऑन डिप्स करते रहो तो उसको भी आपको फायदा मिलेगा। मैं आपको अभी कोई आज की तारीख में नया स्टॉक नहीं देने वाला हूं, क्योंकि फिर लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। जितने स्टॉक्स में मूवमेंट आई है वो स्टॉक में मूवमेंट सब बहुत अच्छी है, उसमें आप टिके रहो, उसका प्राइस एक्शन देखते रहो। कल शायद नए स्टॉक की बात करेंगे, आज उतने नए स्टॉक देने की जरूरत नहीं है। ठीक है, दूसरी बात, जिस तरह से आज, आज एक टाइम पे कैसा था कि बैंक निफ्टी निफ्टी किस तरह के, के मूवमेंट बता रहे थे, वे क्या बता रहे थे पता है? कई बार सिर्फ 10-10 पॉइंट, बीस-बीस तो बीस-बीस पॉइंट की मूवमेंट बता रहे हैं। और पर फिर भी इसमें देखो ना कि बैंक निफ्टी में अगर जब भी हाफ परसेंट वन परसेंट डाउन जाता है तो वहां से सीधा वो 400 पॉइंट ऊपर भी तो चला जाता है, इस तरीके की मूवमेंट भी तो आती है। ठीक है, तो ये दर्शाता है कि जितना मार्केट ऊपर जा रहा है फिर से वो स्टीम स्टेबलाइज हो रही है, कहीं ना कहीं कंसोलिडेट हो रही है और फिर से नया एक पुश आने की तैयारी में है, राइट। तो इन सब, इन सब पे नजर रखो कि किस तरह से चीजें जा रही है। और मैंने मेरी लाइफ में तो यही सीखा है कि 1 आवर के चार्ट में थोड़ी एक्सपर्टाइज हासिल कर लो, वन, वन वीक वाली चार्ट में एक्सपर्टाइज हासिल कर लो, तो उसके अलावा आई डोंट थिंक सो कि आपको ज़्यादा ज़रूरत है। और कई बार मैंने अलग-अलग पैटर्न आपको बताई है कि जैसे कि 3 कैंडल मिक्स होती है, कि 2 कैंडल मिक्स होती है, कि माउस ट्रैप होता है, वो आप कर लो ना तो आप कोई भी मूव मिस आउट नहीं करोगे, आप प्रोबेबिलिटी के फायदे में रहोगे, ठीक है। यहीं पे वीडियो एंड करते हैं। ईमेल या मुझे Whatsapp कर देना अगर कोई भी टेक्निकल क्वेश्चन है तो। No need to worry about it. चीज़ों को सिंपल रखो, कॉम्प्लेक्स करने की ज़रूरत नहीं है। और लाइफ में सही में स्टॉक मार्केट में आगे बढ़ना चाहते हो तो paisa to banega की वेबसाइट विजिट कर लो, ऐप डाउनलोड कर लो, काफ़ी सारे कोर्सेज फ्री मिल जाएंगे और बाद में स्ट्रेटेजी बेसिक कोर्सेज भी मिल जाएंगे। पर सोचने का तरीका सिंपल और अच्छा होना चाहिए और स्टॉक मार्केट को बिजनेस की तरह लो, प्रोबेबिलिटी की तरह लो, तो आपको फायदा मिलेगा, वरना आपको फायदा नहीं मिलेगा। यहीं पे वीडियो एंड करते रहेंगे, मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए wish you lots of love and happiness.